कहते हैं न अंधा आगे रसी बाटे और पीछे बचड़ा खाए कनाडा इसकी दुर्गती सुरू हो चुकी है भारत को नसीहत दे रहा था और अभी हालात ऐसे हो रहे हैं कि कनाडा तूटने के कगार पर पहुँच गया है कनाडा के अलवर्टा प्रांत ने अपने आपको जाद घोसित कर दिया है जानेंगे कनाडा के लिए कौन सी समस्या खड़ी हो गई है तो आई दूसरी तरफ एक बड़ा खुलासा हुआ है क्या भारत को आड में सामिल नहीं होना चाहता था और बाइडेन इसके लिए कुछ ऐसा कदम उठाने लगे जिसके बाद भारत सामि जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियो पॉल्टिक्स में आईए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से कहते हैं पहले इंसान को अपना देखना चाहिए दूसरे के फटे में टांग नहीं अड़ाना चाहिए और गलत चीज को अगर बढ़ावा दे रहे हो तो कल को वो तुम कनाडा उसके सपोर्ट में आ गया था और कनाडा ने कई तरह की बाते कह दी थी और जब उसके ही देश में फार्मर प्रोटेस्ट होने लगे बहुत भ्यानक तरीके से जाम होने लगा तब कनाडा ने आपात काल भी लगा दिया और अपनी सेना की भी मदद ली इस सिचुए नहीं थी कि अपने किषानों के साथ ऐसा करेगा लेकिन अपने किसानों के साथ पनाडा ने यहां पर उसके सować कि मांगों को अनसुना करते हुए इस प्रोटेस्ट को पूरी तरीके से खटम कर दिया थाarda भारत को नसियत देने वाला कनाडा पता नहीं कहा चला गया था और अभी भी कनाडा में ये देखा जाता है कि भारत बिरोधी तत्तो बहुत आसानी से फलते फूलते हैं जैसे भारत में खालिस्तान की मांग करने वाले वहां पर बोटिंग करवाते हैं रेफरेंडम के लिए वोटिंग होती है और कनाडा की सरकार इसका परमीशन दे देती है और कनाडा की सरकार रोकती नहीं है तुम दूसरे के लिए अगर गड़े खोदोगे तो उस गड़े में खुद भी तो गिरोगे अगर दूसरे देश के लिए तूटने वाली बात का समर्थन कर रहे हो तो भी देश तूटेगा ये तो बिल्कुल निस्ची थे और ऐसा ही हो गया है कनाडा के साथ कनाडा ने जो चीज भारत के लिए बढ़ावा दी उस चीज को अब खुद कनाडा झेल रहा है और वो भी रातो रात कनाडा में एकदम से हंगामा सा हो गया है एक राजी ने अपने आ अपने बिधान सभा में जैसे हमारे यहां राज्य है बिधान सभा है वैसे ही उनका भी सीनिट है उन्होंने कहा कि हम ने अपने यहां एक कानून पास कर दिया है और इस कानून के अनुसार हम आजाद हैं किसी भी कानून को मानने के लिए और नहीं मानने के लिए मतलब यह है कि जस्टिन टूडू अगर बैठ कर केंद्र में ये फैसला लेते हैं कि वहिया कल से ये कानून लगेगा तो अलबर्टा कह सकता है कि हम तुम्हारे कानून नहीं मानेंगे बहुत तरह की चीजे लगभग हार चीज के लिए अलबर्टा ने ये कह दिया है कि हम तुम्हारे थोपे गए कानून को नहीं मानेंगे हमें लगेगा कि ये ठीक है तो हम मानेंगे और हमें लगेगा ये ठीक नहीं है तो हम नहीं मानेंगे अब अलबर्टा का ये सोभरनिटी एक्ट है और इस एक्ट ने फेडरल कानून को यानि केंद्रिय कानून को मानने से इनकार कर दि हैं अब समस्या क्या आ गई है समस्या यह आ गई है कि आखिरकार फैसला क्यों लिया इस प्रांथ ने कनाड़ा ने कुछ तो किया होगा जिसकी वज़े से यह प्रांथ में इस तरीके की भावना जन्मी या क्या किसी फॉरन एलिमेंट का हाथ है तो आपको बता दें दरसल जि पैसे निकाल कर कम पैसे वाले प्रांथ में भेजा जाएगा पैसा अब यह जो अलबर्टा है यह अलबर्टा खजाना है कनाड़ा के लिए इसकी जमीन पर तेल है बहुत ज़्यादा इसकी जमीन पर इतना तेल है कि आप इसका अंदाजा ऐसे लगाई है इसे माना जाता है वेनुजुयला सौधी ईरान के बाद अगर किसी देश पर किसी जगह पे बहुत ज़्यादा तेल है तो वो है कनाडा का अलबार्टा यानि इस राज्य से कमाई होती है खूब जादा अब ये कमाई जो होती है ये कमाई जाकर बट जाती है दूसरे राज्यों में अब अलबर्टा कहराएगी नहीं कमा रहे हम और बटेंगे दूसरे राज्यों में ये चीज हम नहीं होने देंगे हम अपने हिसाब से चलेंगे जल्द से जल्द आप हमारी बातों को मानो और अगर आप नहीं मानते हो तो हम अलबर्टा के लिए freedom referendum लाएंगे यानि अलबर्टा को पूरी तरीके से काट देंगे कनाडा से दूसरों के लिए जो गड़ा खोदता है वो अपने गड़े में खु साल लिया था और अब कनाडा में यह अलग थलग होने की बात खेर जाएं एक तरफ यह सब कुछ हुआ है तो वहीं दूसरी तरफ एक बड़ी ही चौकाने वाली खबर आई है और यह चौकाने वाली खबर किसी और ने नहीं बलकि अमेरिका के महतपुर्ण मंत्राले से आया भारत इस क्वाइड में सामिल नहीं होना चाहता था क्योंकि क्वाइड को लेकर भारत में दूविधा थी हमने हाली में देखा डॉक्टर एजय सेंकर ने कहा था क्वाइड के देश तो कसमीर पर हमारा साथ देना छोड़ दो हमारे मैप को भी नहीं मानते हैं तो यह बात तो साफ दिख रही है कि क्वाइड को लेकर भारत के अंदर एक संसय है और इसी बात को कैम्प बेल ने कहा कि भारतिये बिरोक्रेसी के लोग क्वाइड के पच में नहीं थे लेकिन भारत को क्वाइड में सामिल करने के लिए सीधे राष्टपती बाइडन ने पीएम मोधी सीधे तोर पर इससे जुड़ने की अपील की मतलब कि ऐसे ही जॉइन कर लिया है ऐसा नहीं बलकि सीरियस तरीके से क्वाइड में साथ आए पीएम मोधी और पीएम मोधी साथ आकर आगे बढ़े ताकि हमारे रिष्टे और भी ज्यादा मजबूत हो और हम मिल जूल कर काम क पर सके क्वाइड को लेकर तो अभी तक भारत भी आस्वस्त नहीं है क्योंकि क्वाइड सिर्फ अपनी बात करता है ना कि सब की बात करता है वैसे आपको बता दे यह वही अधिकारी हैं जिनोंने ये कहा है कि भारत अपनी खुद की महासक्ती बनने के पक्ष में हैं वैसे यह स्पेस के छेतर में डिफेंस के छेतर में और भी कई छेतरों में आगे बढ़ना चाहिए ताकि दोनों के तालमेल बने और तालमेल बनकर इस दुनिया में लोकतंत्र जिन्दा रह सके भारत भी एक लोकतंत्र है और अमेरिका भी एक लोकतंत्र है और काफी पुराने लोकत रूबताइब